नमस्ते दोस्तों, मेरे YouTube channel radha swada में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं लेके आई हूँ south indian sambar की रेसिपी। बहुत ही झटपट से ये sambar बनके तैयार हो जाता है और बहुत ही टेस्टी बनता है, बिल्कुल इंस्टेंट ये sambar की रेसिपी है। तो चलिए फ्रेंड्स बनाना शुरू करते हैं। और अगर आपको मेरी ये sambar की रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फ्रेंड्स sambar बनाने के लिए यहाँ पे देखिए मैंने एक प्रेशर कुकर लिया है और इसमें मैं डाल रही हूँ ये हाफ कप मैंने तुअर की दाल ली थी, जिसे अरहर की दाल भी कहते हैं। इसे मैंने अच्छे से धो लिया था पान, पानी से और पंद्रह मिनट के लिए मैंने इसे सोक करके रख दिया था। अब हम इसे डाल देते हैं कुकर में पानी के साथ ही। अब हम इसमें कुछ सब्जियों को ऐड करेंगे। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स मैंने टमाटर लिए हैं एक बड़े साइज़ का, एक प्याज और थोड़े से मैंने कद्दू लिए हैं। इसका मैंने छिलका हटा के इस तरह से बड़े बड़े पीसेस में कट कर लिया है। इसके साथ ही मैं थोड़े से यहाँ पे गाजर डाल रही हूँ थोड़ा सा, और इसके साथ ही मैं थोड़ा सा यहाँ पे भिंडी डाल रही हूँ। भिंडी डालने से sambar बहुत ही टेस्टी बनता है। और ऐसा नहीं है कि जो सब्जी हमने यूज़ किया है वो भी आप यूज़ करें, जो भी आपको पसंद हो वो आप डाल सकते हैं। और इसके साथ मैं यहाँ पे ढाई कप इसमें पानी ऐड कर रही हूँ। पानी आप थोड़ा सा ज़्यादा भी डाल सकते हैं। और थोड़ा सा हम यहाँ पे नमक ऐड कर देंगे स्वाद के अनुसार, और थोड़ी सी हल्दी पाउडर ऐड करेंगे। और अब हम चलते हैं इसे गैस पे रखेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स मैंने इसे गैस पे रख दिया। गैस का फ्लेम हम ऑन कर लेते हैं और इसे हम कवर कर देंगे लीड से, और इसे हम हाई फ्लेम पे लगभग छः से सात सीटी आने तक कुक करेंगे, जब तक कि सब्जियां और दाल बिल्कुल अच्छे से गल ना जाए। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए सात से आठ सीटी लग चुकी है। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर लेते हैं और कुकर को हम थोड़ा सा अच्छे से ठंडा होने देते हैं ताकि इसका जो स्टीम है वो निकल जाए। तो अब हम इसे ऐसे ही छोड़ देते हैं आधे घंटे के लिए। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स कुकर लगभग ठंडा हो गया, सारा प्रेशर ख़त्म हो गया है। तो हम लीड हटा लेते हैं। और यहाँ पे देखिए दाल और सब्जी जो है बिल्कुल अच्छे से गल चुकी है। तो एक बार हम इसे अच्छे से इस तरह से मिला लेंगे। आप चाहे तो दल घुटनी जो आती है उससे भी आप इसे मिक्स कर सकते हैं ताकि ये बिल्कुल अच्छा से थोड़ा सा स्मूथ हो जाए, दाल और सब्जी एक साथ मिक्स हो जाए। तो यहाँ पे देखिए ये मिक्स हो चुका है अच्छे से। अब हम चलते हैं मसाले की तैयारी करेंगे। यहाँ पे गैस पे मैंने एक कढ़ाई रखी है और इसमें हम एक से दो बड़ा चम्मच तेल ऐड कर देंगे। और तेल जैसे ही गर्म हो जाएगा हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा जीरा और थोड़ा सा सरसों। मैं यहाँ पे काला सरसों ले रही हूँ, आप चाहे तो पीला सरसों भी ले सकते हैं। और इसमें मैं दो सूखी मिर्च को तोड़ के डाल दूँगी यहाँ पे। और इसे हम थोड़ा सा भून लेते हैं कुछ सेकंड के लिए ताकि ये थोड़ा सा अच्छे से चटक जाए जीरा और जो सरसों है। अब हम इसमें कुछ करी पत्ते के डालेंगे और इसे भी थोड़ा सा भून लेते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए सब चीज़ें भून चुकी है। गैस का फ्लेम हम बिल्कुल लो कर लेते हैं। और अब हम इसमें सूखे मसाले ऐड करेंगे, जिसमें मैं ले रही हूँ यहाँ पे एक बड़ा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इसके साथ ही थोड़ा सा लाल मिर्च ऐड कर रही हूँ, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करें जितना आपको तीखा पसंद हो। और इसके साथ ही हम यहाँ पे ऐड करेंगे एक छोटी चम्मच यहाँ पे मैं डाल रही हूँ आमचूर पाउडर। और इसके साथ ही मैंने sambar मसाला ऐड किया है तीन छोटी चम्मच। आप यहाँ पे आमचूर पाउडर के जगह पे इमली का पल्प ले भी ले सकते हैं, जिससे जो sambar है वो खट्टा बनेगा।
और अब हम इसमें जो हमने अभी दाल और सब्जियों को उबाल के रखी है उसे हम डाल देंगे और इसे मिक्स कर लेते हैं। यहाँ पे देखिए अब हम गैस का फ्लेम ऑन कर लेंगे फिर से और अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे क्योंकि अभी बहुत ही गाढ़ा है और sambar जो है बिल्कुल पतला होता है। तो जितना आपको पतला रखना है उसी के अकॉर्डिंग आप यहाँ पे पानी ऐड करें। तो यहाँ पे देखिए लगभग दो कप के करीब मैं यहाँ पे पानी डाल रही हूँ और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और यहाँ पे देखिए हमने अभी इतना पतला रखा है, अभी हमें इसको उबालना भी है, तो आप चाहे तो यहाँ पे थोड़ा सा पानी और ऐड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स अब हम यहाँ पे नमक थोड़ा सा ऐड करेंगे, आप टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करें। हमने पहले भी नमक ऐड किया था दाल और सब्जियों को उबालते समय, तो आप यहाँ पे नमक ऐड करें, थोड़ा सा टेस्ट कर लें। और उसके साथ ही मैं थोड़ा सा यहाँ पे काला नमक ऐड कर रही हूँ, इससे बहुत ही अच्छा sambar में टेस्ट आता है। और इसे मिक्स कर लेते हैं और इसे हम मीडियम टू लो फ्लेम पे पाँच मिनट के लिए उबालेंगे, थोड़ा सा इसे उबाल लेते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए हमारा जो sambar है बनके तैयार हो गया। मैंने इसे पाँच मिनट उबाल लिया था और बहुत ही टेस्टी sambar ये बना है। एक बार आप ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही टेस्टी बनता है और बहुत ही जल्दी से ये बनके तैयार हो जाता है। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी ये sambar की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को लाइक करें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और तो फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए thank you, bye.